नवश्कार आप देख रहे हैं न्यूस नेशन स्पोर्ट सोर में आपके साथ अक्यल गुपता आज इंडिया और श्रिलंका की बीच तीन मैचों की वंडे सीरीज का दूसरा मुकाबला खिला जाएगा ये मैच भी पहले ही मैच की तरह यानि की कोलंबो के आर प्रेमदासा स्ट्रेडियम में होने वाला है और आप सभी को पता है पहले मैच का रिजल्ट क्या था टीम इंडिया को 211 का टागेट मिला था लेकिन मुकाबला टाई पर समावत हुआ दोनों टीमों ने 230-230 रन मनाए और किसे ने सोचा रहे था कि वंडे क्रिकेट इतना रोमान चको सकता है अब दूसरा वंडे शुरू होने वाला है इस मैच में दोनों टीमों के पास मौका रहेगा मैच जीत कर बढ़त लेने का लेकिन अगर आप फेंटेसी लेविन के दिवान है अगर आप फेंटेसी टीम बनाने का शौक रखते हैं तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप ही के लिए है क्योंकि पिछले मैच में हमने जो प्रेडिक्शन की थी ओल्मॉस्ट वो सही रही है अलाकि हमारा कप्तान नहीं चला हमने कप्तान शुबंगिल को बनाया था वो फ्लॉप रहे लेकिन उप कप्तान कुल्दी बैदर ने अच्छा पीफूमेंस किया चरित असलंका तीन विक पिछले मैच में चरित असलंका को पिछले मैच में चरित असलंका ने बताए टीम के कप्तान ही टीम के कप्तान वी हैं पिछले मैच में तीन विकेट अपने नाम किये थे उम्मीद है कि आज के मैच में उनका चलवा देखने को मिलेगा और अमारी जो टीम है वो अच्छी रहेगी कप्तान हमने चुना है विराट कोली को याद रखिएगा पिछले मैच में 24 पे आउट वे थे लेकिन विराट कोली को कभी भी कम नहीं आखा जा सकता वन डे क्रिकेट बेश पिछली विराट कोली के जो आखड़े हैं वो अपने आप में बहुत कुछ बयाँ करते हैं उपकप्तान हमने चरित असलंका को चुना है जो कि एक पार्ट टाम स्पिनर के तौर पर श्रिलंका के लिए कारगर साबित हो सकते हैं अगर आप इस टीम से अगरी है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा अगर इस टीम से अगरी नहीं है फिर और कोई टीम मनाना चाहते हैं यह फिर इसी टीम में कप्तान और किसी और को चुनना चाहते हैं तो भी इमें जरूर बताईएगा वैसे यह मैच टीम मीडिया लेके बहुत यादगार होने वाला है क्योंकि आज का मैच अगर टीम मीडिया जीत गई तो श्रिलंका के किलाब भार्टे टीम का इस शतक लग जाएगा जीत का शतक लग जाएगा भारत की श्रिलंका के किलाब के 100 वी जीत होगी अब तक 169 मुकाबले खेले गए जहाँ पर 99 मुकाबले भारत ने जीते है टूएट रिकॉर्ड है ये और श्रिलंका के राम सतावर मुकाबले रहे ग्यारा मैच का कोई रिजलेट नहीं रहा और दो मुकाबले टाइपर समावत हुए के टीम इडिया एक बहतर प्लेंग 11 के साथ मिदान बर उतरेगी और सीरीज में बढ़त बनाने की कोशिश करेगी क्योंकि टीटवेंडी सीरीज में सुर्य कुमार यादों की कप्तानी में टीम इडिया ने काफी अच्छा परफॉमेंस किया तीर के तीर मैच अपने नाम किये पहला मकाबला 13 से जीता फिर साथ विकेट से जीता और आखरी मैं सूपर ओवर में बाच्छे टीम में अपने नाम किया अब उमीद है कि वन डे में रोई शर्मा की कप्तानी में भी टीम इडिया उसी परदशन को दोराएगी और सिरीज जीत कर भारत लोटेगी इस फेंड़ेजी टीम से अगर आप सहमत हैं तो कमेंट सेक्शन प्रिटाएज जरूर दें वीडियो पुसंद आया हो तो लाइक कमेंट शियर करना बिल्कुल भी ना बूले